अकिल भारती विद्यारती परिशत के कारिकरताओं ने आयोध्यादास राजकी बालिका इंटर कालेज में शैच्छिडिक शुल संबंदित वित्तिय अनिमित्ता को लेकर संयुक शिच्छा निदेशक को ग्यापन प्रेशित किया ग्यापन में अखिल भारती विद्यारती परिशद ने कहा कि AD विद्याले में अभिभावक शिच्छक एसोसेशन PTA असमयधानिक रूप से गठित है अभिभावक शिच्छक एसोसेशन के नाम पर बड़े अस्तर पर धन उगाही की जा रही है Right to Education के तहट कच्छा 6-8 तक के विद्यारती से कोई भी शुल्क नहीं लिया जा सकता इसके बावजूद वहां की परधाना चारिया धरले से 450 रूपे ले रही है विद्याले में कच्छा 9-12 का के नाम पर 550 रूपे लिये जाते हैं आउर्सोर्सिंग के शिच्छकों के नियुक्ती पूर रूप से असमेधानिक रूप से होती है यदि वह शिच्छक उनके मन मताविक नहीं रहता है तो वह उन्हें विद्याले से बाहर निकाल देती है विद्याले में शोचाले सफाई के नाम पर छात्रों से 20 रुपे लिया जाते हैं इसी परकार विद्याले में अनेक मौकोप पर मनमाने ढंक से शुल्क वसूली किया जाता रहता है किसी फीस के लिए रसीद भी नहीं दी जाती है कारकरताओं ने संयुक शिच्छा निदेशक के से मांग की है कि इसकी जाच कराकर कड़ी कारवाई करते हुए तोरित इसका निस्तारण करें अने था आखिल भारती विद्यारती परशद इस विशेपर उगर आंदोलन करने को बाद होगा जबकि इस संबन में जब आयोध्यादाद बालिका इंटर कालेज की परधाना चार्या रेमी यादव अकिल भारती विद्यारती परशद के सभी आरोपों का खंडन करते हुए कहा कि छात्राओं से जो भी शुल्क लिया जाता है वो नियमानुसार लिया जाता है अभिभावक शिच्चक एसोसेशन के द्वारा सहमती के आधार पर ही छात्राओं से शुल्क लिया जाता है उस पूरे पैसे का पूरा हिसाब रखा जाता है रेमी यादव ने कहा कि इसकूल में शोचाले के नाम पर कोई भी शुल्क नहीं लिया जाता इस समन्ने गुरक पूर्नियुस से बात करते हुए विद्यारती परशद के राष्ट्री कारकाराडी परशद सदस हर्शवर्धन सिंग और दूरभाश से बात करते हुए एडी इसकूल की परधाना चार्या रेमी यादव ने कहा बंद करो बंद करो सिच्छा का वापारी करें बंद करो अबर वसूली बंद करो अर्सवर्धन से राष्टी कारकाणी परशद सदस्य अखिल भारती विद्यारती परशद गोरभपूर महानगर के कारिकरताओं ने प्योद्यादास राज़की बालिका इंटर कॉलेज गोरभपूर के वित्तियन मिताव को लेकर संयोग सिच्छा निदेशक मंडल को आजग्या पास होगा जैसा कि पूर्व में अविवावकों द्वारा और विद्यारतीयों द्वारा ये पता चला कि पीटिये के तहद वहाँ पे राइट टू एजुकेशन में जो 6-9 तक के बच्चों की सिच्छा पूरी निसुलक है वहाँ की विद्यारतियों से वहाँ की प्रधनाचार महोदे धडले से 4.5 सुरुपे लेती हैं और उस सुविद्याले में कुल 25 सुविद्यारती पड़ते हैं इसके अन्रूप 9-12 तक की बच्चों के फीस वह पीटिये के तहद 5.500 उरुपे लेती हैं जो पूर डूप से असमे धानिक और गलत है पीटिये में केवल सासंद्वारा एक लाइन का वर्णित है कि स्कूल में पीटियो को गठित करना है ना कि उससे फीस लेना है बाकी इस मद में उनसे पूछने पे उनके द्वारा केवल एक प्रतियुत्तर मिलता है कि हम इसका ID कार्ड बनाते हैं बाकी इस बाकी और पैसे का कहां पे क्या उपिये होता है इसका कोई लेखा जो खा नहीं है वहाँ पर वो विद्यार्थियों से 20 रुपे 140 की सफाई के नाम पे लेती हैं वहाँ पे जो आउट्सोर्सिंग के सिच्छे के नियूक्त होते हैं उनकी नियूक्ति प्रकिरिया का कोई भी समयधानिक तरीका नहीं है जिनका मन होता है वो नियूक्त करती हैं कुछ दिन रखती हैं फिर उनको वापस कर देती हैं ऐसे बहुत सारे विशंग हैं जो उस विद्याले में देखने को मिले है और इन वित्ती अनमिताव को लेकि अखिल भारती विद्धारती परसादा सयुग सिच्छा नीदेशक मंडल से मिली तो क्या यह सब्सक्राइब करे मिली अजिच्छा नेयुटाइब करें कि इसके सब्सक्राइब करें और सभी विज्ञानों के जैसे अपने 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 जो मतर्शिक्षा के लिए उतना हज़िदारे लेता है जिसमें आपके उपा रोक है कि ये आप इतना पांसो पजास रुपार पति विज्ञार्थी ले करके अपने गवन या वोटाला की है इसे जैसे जो एक इस पैसे का हिसाब है और प्रिंस पर चुनाओं होता है उस अधड़क्स होते हैं कोशाद्यक्स होते हैं जो भी धंदाश निकलती है वो PTA के में से ही जो अज़त चुने गए होते है अज़ावकों में से उन ही किसी मेचल से निकलता है और वो सब जो है छात्राओं विद्याजियों के सर्वांगी से विकास में ही खर्च होता है जैसे हमारी है साथ टीटर्स वीटे के उसे रखी ग और ऑफी उन होते हैं वह सब एक पैसे का इसमें निरधार है यह बताए कि यह जो साथ टीचे बखे गैंगे जो साथ जार उपर खर्चा होता है यह एक यह निक्ति कुन करता है यह बिद्यालें इस सब पर ही होता है जिसे मागायर जाता है अभी तो मतलब करेंट में हमारी तो उसमें जो रिजूम आए जाता है, अब जैसे परियर में बच्छों से बोल जा जाता है, कि हमें इस सब्जेक की सीचर चाशकता है, आप लोग अपने अभिवावकों से अपने घर के आसपास जो भी लोग हो उनको बताईएगा, तो लोग रिजूम गांते हैं, तो रिज किसमें प्रिंस्टों की क्या भूक का होती है? तो किसमें? इस पूरे प्रकर में पीटीएस के उसमें होती है, जो आप करें ये करें ये उसमें प्रिंस्टों होती है, अच्छा है, तो इसमें जो पैसे का जो संचालन होता है, किस के किस के पैसा ने कलता है? वो ट一定要 कामे जो पॉलीडफ़मत गेंटे हैं जो की जो लघ्र बूते हैं और अभड विगया चुन जो पॉली जो भलता है अध्यकुन नियड विगृता की जिसलिगिवकर को लड़की है उसका नाम कि विटिया का नाम इशा बुटा है किस क्लासन पड़ती है पस्कियाद डीवन यह बताए कि इस पूजे आरूप के उपर आपसे क्या कहना है यह लोगों ने जो भी आरूप लगाया है वो दिना किसी सही जानकारी के लगाया है झाल